Namaskar Dosto, Channel पे आपका स्वागत है एक और लेटेस्ट अपडेट और वीडियो के साथ। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है सभी स्टूडेंट्स के लिए। जो स्टूडेंट IGNOU में Fresh एडमिशन लेने वाले हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है ये उन स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं IGNOU के न्यू प्रोस्पेक्टस के बारे में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि Fresh एडमिशन स्टार्ट हो चुका है और उसका न्यू प्रोस्पेक्टस भी रिलीज़ कर दिया गया है IGNOU की वेबसाइट पे। तो दोस्तों उसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। इस बार काफ़ी बड़ा चेंजेस हुए हैं IGNOU के प्रोग्राम कोर्स फीस को लेके, जो कि सभी लगभग सभी कोर्सेज की फ़ीस को बढ़ा दिया गया है। तो मैं उस, उसी चीज़ को इस वीडियो में आप लोग बताने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट और वीडियोज़ आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि Fresh एडमिशन स्टार्ट हो चुका है जनवरी 2021 का और उसका प्रोस्पेक्टस अभी तक नहीं आया था और एडमिशन स्टार्ट हो गया है। अब पोर्टल ओपन हो चुका है, जिसकी लास्ट डेट भी चालू रख दी गई है उसमें ट्वेंटी एथ फरवरी, जैसा कि आप इस पर देख पा रहे हैं। और एडमिशन बहुत सारे स्टूडेंट ले भी रहे हैं, लेकिन दोस्तों प्रोस्पेक्टस अभी तक नहीं आया था। प्रोस्पेक्टस इसमें ओल्ड प्रोस्पेक्टस ही ऐड किया गया था, लेकिन अब नया प्रोस्पेक्टस IGNOU की वेबसाइट पे अपलोड कर दिया गया, जिसमें काफ़ी बड़ा बदलाव हुआ है। और मैं जो बदलाव हुआ है मैं आपको दिखाने वाला हूं। दोस्तों ये प्रोस्पेक्टस आ गया है IGNOU की वेबसाइट पे, नया प्रोस्पेक्टस है। आपको कहां से डाउनलोड करना है आप मैं आपको बता देता हूं। IGNOU का होम पेज जो है वहां पे जाएंगे तो यहाँ डाउनलोड में आप जा सकते हैं सीधा। डाउनलोड में जाने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड में कि कॉमन प्रोस्पेक्टस लिखा है, इस पर क्लिक करके आप इस वाले पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे इंग्लिश में भी ये प्रोस्पेक्टस अपलोड किया गया है और ये हिंदी वाला बाद में अपलोड हो जाएगा। तो दोस्तों ये आ गया प्रोस्पेक्टस आपका। इसमें कुछ चीज़ें ऐड की गई हैं जिसको मैं बाद में डिटेल में आपको समझा दूंगा। जो कंटेंट में कुछ न्यू चीज़ें, जैसे कि ये नया ऐड किया गया है course wise registration and certification scheme C R C S, ये मैं डिटेल में इसमें आगे वीडियो बना के समझाऊंगा। और दोस्तों सभी जो है B A G, B com जी और बी एस सी जी सभी Programmes की जो है फ़ीस को इंक्रीज़ कर दिया गया है। हालांकि इसके पहले जो फ़ीस थी वो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड पर ईयर थी, अब ट्वेंटी नाइन हंड्रेड पर ईयर हो गई है। ये फ़ीस आप देख सकते हैं पुराने प्रोस्पेक्टस में जो है वो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड है और इस प्रोस्पेक्टस में ट्वेंटी नाइन हंड्रेड कर दिया गया है। और मास्टर बैचलर कुछ सर्टिफिकेट डिप्लोमा में भी ये फ़ीस को इंक्रीज़ किया गया है इस बार, जैसा कि मैं आपको दिखा सकता हूँ। आप नीचे जाएंगे जहाँ से ये प्रोग्राम स्टार्ट होंगे वहाँ पे आप इसको देख सकते हैं। जैसा कि आप ये देखिए बैचलर डिग्री प्रोग्राम्स जहाँ से स्टार्ट होता है, ये बैचलर डिग्री Programmes किन किन में ऑफर हो रहा है, चौदह स्ट्रीम है जो आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब इसकी फ़ीस की बात करें तो दोस्तों फ़ीस अब एट्टी सेवन हंड्रेड टोटल हो गया है, ट्वेंटी नाइन हंड्रेड पर ईयर हो गया है फ़ीस। फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेंगे आप तो थर्टी वन हंड्रेड पे करना पड़ेगा आपको, और इसके साथ साथ टू हंड्रेड का जो है रजिस्ट्रेशन चार्ज भी इसमें जुड़ा होता है थर्टी वन हंड्रेड में। और दोस्तों मास्टर Programmes में बहुत सारे जो हैं, जो अब फ़ीस जिनकी सिक्स थाउजेंड थी अब सिक्स पर पर ईयर की अब सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड हो गई है और total fees twelve thousand thirty six hundred हो गई है। तो आप इसमें आप प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कर लें और इसमें जो भी चेंजेस हैं आप पढ़ सकते हैं। और फीस में खासकर सभी Programmes की Fees में इसमें चेंजेस आपको देखने को मिल जाए, जैसे कि एमपीएस प्रोग्राम हो गया, पहले इसकी सिक्स थाउजेंड फ़ीस थी पर ईयर, अब देख रहे हैं सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड fees हो गई है। ये सभी Programmes की यहाँ पे लिस्ट है, आप इसको देख सकते हैं। और इस बार जो प्रोस्पेक्टस में जो नई चीज़ें ऐड की गई हैं, इसमें जो जो सबसे अच्छा इसमें लगा, जो एंड में आप जाएंगे तो यहाँ पे आप जो है प्रोग्राम की जो है पूरी डिटेल एक साथ मेंशन की गई है, जहाँ एंड में आप नीचे देख पा रहे हैं यहाँ पे ये Programmes की पूरी लिस्टिंग की गई है, लिस्ट वाइज बना गया है किस सेशन में ऑफर कर होता है, किस सेशन में नहीं ऑफर होता है, पूरी डिटेल इसमें दी गई है। आप शुरू से मैं आपको दिखा दूं यहाँ से तो आप देख पाएंगे, जैसा कि summary of programmes list, summary list of programmes, इसमें सभी Programmes की जो है डिटेल दी गई है। एक बढ़िया सा स्ट्रक्चर बनाया गया जिसमें आप देख पाएंगे ये प्रोग्राम किस किस सेशन में ऑफर होता है, उसकी फ़ीस क्या है, मैक्सिमम ड्यूरेशन क्या है, मिनिमम ड्यूरेशन क्या है, मीडियम क्या है, किस किस मीडियम में ऑफर होगा, एलिजिबिलिटी क्या है, कौन से स्कूल से ये ऑफर हो रहा है और प्रोग्राम क्या है, और प्रोग्राम का फुल फॉर्म यहाँ पे दिया है। बैचलर ऑफ आर्ट है, बैचलर ऑफ कॉमर्स है, फ़ीस क्या है, सब B A B S C B com जो भी जनरल हैं, B A B S C B com और आ, शायद बी एस सी की फ़ीस इस बार बदल दी गई है। जो है बी एस सी की फ़ीस पिछले भी बार थोड़ा ज़्यादा थी, चौवालीस सौ रुपये पर ईयर थी, इसमें फोर्टी नाइन हंड्रेड पर ईयर कर दी गई है बी एस सी की फ़ीस। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, forty sorry forty nine hundred total fees रहेगी फर्स्ट ईयर की, फोर्टी सेवन हंड्रेड पर ईयर कर दी गई है, ये भी फ़ीस बढ़ा दी गई है। और भी बहुत सारे Programmes की जो है फ़ीस बढ़ा दी गई है। देखिए जैसे कि अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बी एल I S की फ़ीस सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो गई है फ़ीस, इसकी सिक्सटी सेवन हंड्रेड फ़ीस थी पिछले साल। तो इस बार काफ़ी सारे Programmes में लगभग लगभग सभी Programmes की फ़ीस बढ़ा दी गई है IGNOU की तरफ से। तो दोस्तों आप एडमिशन इस सेशन में अगर ले लेते हैं तो बहुत अच्छी बात होता है। नेक्स्ट सेशन में मे बी, मे भी इस साल तो ये फ़ीस यही रहने वाला, इस साल के बाद नेक्स्ट ईयर में फ़ीस और भी बढ़ जाएगा। और दोस्तों इस जो भी प्रोग्राम में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, लास्ट में लिस्ट ऑफ समरी है Programmes की, वहाँ आपके पूरे डिटेल ले सकते हैं और प्रोग्राम की पूरी जानकारी ले सकते हैं। और डिटेल में जानकारी के लिए आप पूरा प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कर लीजिए। जिस भी Programmes की डिटेल में जानकारी चाहिए पूरा डिटेल में जानकारी यहाँ पे दी हुई। जैसे कि आप यहाँ बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन की डिटेल लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आके डायरेक्ट पूरा डिटेल ले सकते हैं। और इसकी भी फ़ीस बढ़ा दी गई, सिक्सटी सेवन हंड्रेड पर ईयर थी, अब सेवन थाउजेंड पर सेमेस्टर फ़ीस हो गई है। काफ़ी महंगी हो गई है फ़ीस अब तो दोस्तों। तो फटाफट एडमिशन ले लीजिए इस सेशन में या अगले आने वाले सेशन में, मे बी नेक्स्ट ईयर और भी फ़ीस इंक्रीज हो सकती है। तो दोस्तों बस ये था अपडेट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था नए स्टूडेंट्स के लिए, जो फ़ीस इस बार इंक्रीज हुई है। और जो री रजिस्ट्रेशन अभी कर रहे हैं, पिछले बार जिस भी फ़ीस के पे एडमिशन लिए उनकी वही फ़ीस लगेगी, उनकी फ़ीस बदलेगी नहीं। जो इस प्रोग्राम से जो इस सेशन से एडमिशन लेंगे उनकी ही फ़ीस में बदलाव। तो दोस्तों बस यही था इस अपडेट में। आगे कोई और अपडेट आएगी इससे रिलेटेड तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।